नमस्कार दोस्तों, I welcome you all to Intelligence Quotient. Now Indian railway यानी भारतीय रेल अब धीरे धीरे अपने प्राइवेटाइजेशन की तरफ बढ़ रहा है, जहां पे प्राइवेटाइजेशन का मतलब ही होता है इनोवेशन और एक्सीलेंस। मतलब धीरे धीरे अब इंडियन रेलवे अपने स्वर्ण युग की तरफ बढ़ रहा है, जहां पे रेलवे का बहुत बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल होगा। हालांकि अभी तक होता आया है, पर अब रेलवे में आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छी तरीके की ट्रेनें देखने को मिल सकती हैं, प्राइवेट ट्रेनें देखने को मिल सकती हैं, ज़्यादा अच्छी फैसिलिटीज़ मिलेंगी आपको ट्रेनों में, जैसा कि आपको तेजस ट्रेन में मिल रही है, वो सब होने वाला है। तो क्या ASIA महाखंड की सबसे पुरानी रेलवे रेडी है प्राइवेटाइजेशन के लिए, जानेंगे आज के वीडियो में। सब्सक्राइब कीजिए इंटेलिजेंस क्वेश्चन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Now what recently happened, अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ, भारतीय रेलवे जो है दुनिया, हम सबको पता है दुनिया की चौथी सबसे बड़ी रेलवे है बाय it's length, मतलब जितने लंबे उसके ट्रैक्स हैं उस हिसाब से। अब वो इन्वेस्टमेंट्स गेन करना चाहती है from the private players in order to operate its passenger trains. मतलब ऐसा नहीं है कि uh, जो इंडियन रेलवेज है उसके पास पैसे की कमी होगी ना, बिल्कुल नहीं। बट अब uh, ये जो मोदी गवर्नमेंट है इसका क्या सोचना है कि जो गवर्नमेंट है उसका काम बिजनेस करना नहीं है, गवर्नमेंट का काम है टू रन the nation, और गवर्नमेंट का ज़रा सा भी काम बिजनेस रन करना नहीं है। तो ये जो पुरानी प्रथा थी कि बहुत सारे जो मैक्सिमम बिजनेस है it would be held by the government, वो तो मेनली नाइनटीन नाइंटी वन में ही ख़त्म कर दिया गया था। But still on many sector government has major role as compare to the private players. Now जहाँ पे प्राइवेट प्लेयर्स की बात आती है, they have a competition among themselves. इसलिए जब कोई भी सेक्टर प्राइवेट प्लेयर्स के पास जाता है तो वहाँ पे उसके ग्रोथ करने की ज़्यादा चांसेस रहते हैं as compare to when it is in the hands of public sector, that is government. Now ये देखिए the economic times का आर्टिकल है, कल का है, दो जून का, दो बज के दो मिनट का, जहाँ पे लिखा है Asia's oldest railway finally seeks private money to run trains. मतलब जो ASIA का ओल्डेस्ट रेलवे है अब वो एट लास्ट ये कुछ प्राइवेट मनी को सीक कर रहा है in order to run its trains. Now जो ये पूरा प्रोजेक्ट है ये it would amount for almost four billion dollar, that is almost equal to thirty thousand crore rupees, and it will it will cover hundred and nine destinations. Now थोड़ा भारतीय रेलवे के बारे में जानते हैं। भारतीय रेलवे जो है ये जो INDIA का रेलवे सिस्टम है, ये INDIA का नेशनलाइज रेलवे सिस्टम है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये गवर्नमेंट के दिशा निर्देशों पे चलती है और and it is operated by the Ministry of Railways. Now it is run by the government, मतलब गवर्नमेंट इसको रन करती है as a public good and manages the fourth largest railway network in the world by size. मैं आपको बता दूं जो इंडियन रेलवे है इसकी uh, जो लेंथ है it is around sixty seven thousand four hundred fifteen kilometres, that is forty one thousand eight hundred ninety miles. ये जो सेंसस है ये मार्च दो हज़ार उन्नीस का है और चौंतीस हज़ार तीन सौ उन्नीस किलोमीटर का जो पूरा लेंथ है that is around fifty one percent it is electrified, मतलब इसको इलेक्ट्रीफाई uh, कर दिया गया है with twenty five kilo watt fifty hertz A C electric traction as of two thousand nineteen. Now till date, मतलब आज uh, की डेट तक Indian Railway has transported more than eight eighty crores, यानी eight point eight billion passengers and more than one thirty crore, that is one point three billion tons of freight. Freight मतलब जो ये गुड्स uh, होते हैं, सामान होते हैं, वो सब। Now Indian railways जो है ये हर रोज़ uh, यहाँ पे मोर होना चाहिए M O R E, but गलती से एम आर ई लिखा है। uh, ये thirteen thousand five hundred thirty two passenger train हर रोज़ चलाती है, जो कि हर रोज़ almost fifty kilometre per hour की एवरेज स्पीड से रन करती है। और जो INDIA की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है वो है the VANDE Bharat express. हम सबको पता है, इसे हम पहले TRAIN eighteen के नाम से जानते थे, बाद में it was named the Vande Bharat Express and now it has achieved the maximum speed of one eighty kilometre per hour. पर मैं आपको बता दूं जो इंडियन ट्रैक्स हैं they are capable of just handling hundred and thirty kilometre per hour speed, hence Vande Bharat जो है वो आपको एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ती हुई दिखेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो इंडियन रेलवेज़ है इसके जो ट्रैक्स हैं ये सिर्फ hundred and thirty kilometre per hour की स्पीड क्यों आ, सह पाते हैं। तो आ, मैं बता दूं ये जो ट्रैक्स हैं काफ़ी पहले ले किए गए थे, काफ़ी पहले इनको आ, रखा गया था। उस समय के लिए एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अब जैसे जैसे समय बदल रहा है ये ट्रैक्स भी अब बदले जाएंगे। इसको शायद हंड्रेड एंड सिक्सटी करेंगे, उसके बाद two hundred kilometre per hour तक ले जाएंगे। Now a big move by the Ministry of Railways. जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ है उसने कंपनीज को बोला है कि उसको आ, उसको वो अपने टेंडर सबमिट करें कि आ, जो एक सौ नौ ट्रेन डेस्टिनेशन रूट्स हैं उनके ऊपर एक सौ इक्यावन ट्रेनें चलनी है, तो कौन कौन किस किस रूट पे चलाना चाहेगा private ट्रेन्स, वो आ, इन्होंने पूछा है। So this project will entail an investment of about three hundred billion rupees, यानी तीस हज़ार करोड़ रुपए, which is four billion dollar, the ministry said. Now P M Modi and the Indian economy, मतलब प्रधानमंत्री और हमारी देश की अर्थव्यवस्था। So getting private companies to invest is crucial for P M Modi who needs to tap new sources of cash to boost economic recovery. Corona virus की वजह से हमारी uh, जो इकोनॉमी है वो क्लैश कर गई है, मतलब जो शेयर मार्केट्स है वो सब क्लैश कर गए हैं, जो ग्रोथ है वो भी नेगेटिव में जाने वाली है। तो ऐसे में कैश इनफ्लो होना बहुत ज़रूरी है, इकोनॉमी को बूस्ट करना बहुत ज़रूरी है।
uh, uh, create jobs as the coronavirus pandemic wreaks havoc for the poorest in the South Asian nation. Now, the decision to partially open the railway sector comes as Modi finds himself with limited physical room to support Asia's third largest economy, which is headed for its first contraction in over four decades. पिछले चालीस साल में भारत की जो अर्थव्यवस्था है उसने आज तक कभी भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं देखा था, जो कि अब कोरोना वायरस या कहें वुहान वायरस की वजह से हमको देखने को मिल रहा है। Now current private trains, फिलहाल INDIA में सिर्फ एक ही private ट्रेन है जिसका नाम है तेजस एक्सप्रेस, और ये ऑलमोस्ट दो से दो अभी फ़िलहाल के लिए दो रूट्स पे दौड़ाई जा रही है। और ये जो तेजस एक्सप्रेस है इसे मैं बता दूं, इसे I R C T C जो हमारी इंडियन रेलवे से ही एसोसिएटेड private फर्म है वो ऑपरेट करती है। नाउ अगर इंडियन रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन होता है, it would be heavily good for India as India will see new infrastructure, India will see modernization in the railway field also which had been left behind. यहाँ पे आप देख सकते हैं VANDE BHARAT की फ़ोटो है, modernise trains, Tejas Express modernise train, but ये जो इसके कोचेज है इसको भी बदलने की ज़रूरत है। Rather than fixing many coaches there should be a single train with a single coach, but it it should be very long. तो ये सब इनोवेशन आना बाकी है। तो uh, यही सब होने वाला है प्राइवेटाइजेशन में। और मैं बताऊं, Indian Railways hundred percent and definitely ready for its privatization and innovation and expedition. So आज के लिए बस इतना ही। अगर इसके ऊपर कोई अपडेट आता है तो मैं अपडेटेड वीडियो लाता रहूँगा। तब तक के लिए thanks for watching and goodbye.